स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki और इस बार कुर्सी है महाराष्ट्र की और कहानी भी वहीं की। किरदार बहुत सारे हैं और प्रमुख किरदार इस वक्त क्या कर रहे हैं वो हमने आपको बताया। अजित पवार की शपथ के बाद से महाराष्ट्र में जबरदस्त सियासी हलचल है और इस वक्त डिप्टी सीएम फडणवीस के घर पर एक बड़ी बैठक चल रही है। कुछ देर पहले विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर Devendra फडणवीस के घर पहुंचे हैं। अजित पवार, प्रफुल्ल पटेल और छगन भुजबल पहले से Devendra फडणवीस के घर पर मौजूद हैं। तो यहां पर क्या डिस्कशन चल रहा होगा अभी हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। अहम बैठक यहां पर चल रही है। sharad pawar सतारा में इस वक्त मौजूद हैं। जी
देखिए, ये खबर अगर सही है कि राहुल नार्वेकर भी वहाँ हैं तो ये बहुत ही गलत बात है।
जी क्या स्पीकर उनको नहीं होना चाहिए?
एक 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 किस्सा बता रहे हैं। जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थी, पार्टी की कोई बैठक चल रही थी पार्लियामेंट्री कमेटी की, और उसमें ये हुआ कि स्पीकर को ये कहना चाहिए, तो किसी सदस्य ने कहा कि स्पीकर को बुला लेते हैं। नेहरू जी ने कहा कि स्पीकर को बुलाते नहीं, स्पीकर के यहाँ जाते हैं।
हम्म।
तो ये ये गरिमा है। तो अगर अगर उनको पक्ष में करना है, विरोध में करना है, जो भी करना, फैसला वो उनका है, लेकिन ऐसी पार्टी की बैठक में मौजूद रहना स्पीकर का, और ऐसे समय में जब इस तरह की गतिविधियां चल रही हों, ये बिल्कुल निश्चित रूप से गलत है।
देखिए, कल मुझे याद है कि जब राजभवन में शपथ हो रही थी उसके बाद सब नेता बाहर निकले तो राहुल नार्वेकर से रिपोर्टर ने सवाल पूछा कि आपके साथ कितने विधायक हैं, आपके साथ कितने विधायक हैं ncp के?
उनका दो सौ अट्ठासी है।
उन्होंने कहा मेरे साथ दो सौ अट्ठासी विधायक हैं, मतलब सारी विधानसभा मेरी है।
<laughs>
तो ये उन्होंने कल तक तो उनका स्टेटमेंट यही था।
हाँ, होना भी यही चाहिए।
अब अब अगर वाकई में ये खबर है तो वो आगे आगे क्या होना है, कौन क्या चैलेंज करेगा, इसको लेकर बात होगी।
हम्म हम्म हम्म।
मैं एक और दूसरी आपको खबर देता हूं इस वक्त। चलिए इस बैठक के बारे में और आपको बताएंगे। sharad pawar कैंप ने अपने विधायकों को आदेश दिया है, सभी विधायकों को यह आदेश दिया है कि 5 जुलाई को बैठक है और 5 जुलाई को सारे विधायक, नेता, पार्टी पदाधिकारी वो जब आए तो अपने साथ एक शपथ पत्र लेकर के आए और शपथ पत्र में लिखा हो कि हम sharad pawar के साथ हैं। ये एक्सरसाइज जो है वो करवाना चाहते हैं हम। इसमें केवल विधायक नहीं है, पार्टी के नेता और सारे पोस्ट होल्डर्स जितने पार्टी के हैं सबको बुलाया गया है। तो वो भी ये दिखाना चाहते हैं या आप अभी तो भांपना चाहते हैं कौन मेरे साथ?
इस नहीं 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 नहीं, ये तैयारी है इलेक्शन कमीशन की, उसके लिए पेपर
इलेक्शन कमीशन की पेशबंदी है ये।
जी, ये वो एफिडेविट है जो वो भरवा रहे हैं, यही भर करके आ, लाना है और क्योंकि मराठी में है इसलिए मेरे पढ़ने का कोई फायदा नहीं होगा इसको।
तैयार किए जा रहे हैं
लेकिन sharad pawar साहब, अब ये आगे के लिए आप कह रहे हैं पेशबंदी कर रहे हैं पार्टी बचाने के लिए,
पार्टी बचाने के लिए, कि पार्टी का नाम और सिंबल बचा रहे, इसके लिए इलेक्शन कमीशन ही तय करेगा कि पार्टी अब किसकी है।
हम्म,
अजित पवार दावा कर रहे हैं कि हमने तो कोई स्प्लिट की नहीं है। वही जो एकनाथ शिंदे ने कहा कि हम ही शिवसेना है, वो वो कह रहे हैं कि हम ही ncp हैं, तो ncp से जो है ये अलायंस हुआ है बीजेपी का, तो इसमें धड़े की कोई बात ही नहीं है, तो पार्टी उनकी हो गई।
हम ही पार्टी हैं।
और इलेक्शन कमीशन का जो शिवसेना के मामले में फैसला है, अगर वो स्टैंड करता है सुप्रीम कोर्ट में, अभी उसकी सुनवाई चल रही है, उसका फैसला नहीं आया है, तो आप मानकर चलिए बहुत सी परिवार वाली पार्टियों पर खतरा मंडरा रहा है कि कोई निकलकर ऐसा बहुमत अगर ले जाता है विधायकों सांसदों का, तो पार्टी पर कब्जा उसका हो जाएगा।
और कम से कम ये ये प्रकरण जो है ये शिवसेना वाले प्रकरण से ज्यादा गंभीर दिखाई दे रहा है, क्योंकि बड़े सीनियर लीडर जो हैं वो साथ में आए हैं इस बार, जो पार्टी के और होल्डर्स थे, जनाधार वाले नेता हैं,
नहीं, आप देखिए जनाधार वाले नेता भी हैं। आप छगन भुजबल की बात कीजिए, आप दिलीप वलसे पाटिल की बात कीजिए, सुनील तटकरे की बात कीजिए, और उसके अलावा जो मॉरिस, क्या नाम है,
मुशरिफ मुशरिफ हसन।
हसन मुशरिफ,
मुशरिफ, उनकी बात कीजिए, ये धनंजय मुंडे की बात कीजिए, ये सब जनाधार वाले मजबूत नेता।
धनंजय मुंडे,
और दिलीप वलसे पाटिल तो उस दिन इस्तीफे के समय रो रहे थे,
नहीं,
अरे दिलीप वलसे
जार
कमेटी के अध्यक्ष थे,
पाटिल के बारे
जार रो रहे थे।
कमेटी के अध्यक्ष थे, जो
में सौरभ कहा जाता है,
हाँ,
कमेटी बनाई थी शरद पवार ने,
उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि सुप्रिया सुले का चुनाव जिताने में सबसे अहम रोल दिलीप वलसे पाटिल का ही रहता है। पूरा कैंपेन एक तरह से उनका संभालते हैं वो।
हम्म
दिलीप वलसे पाटिल उस कमेटी के अध्यक्ष थे, जिस कमेटी, जो कमेटी शरद पवार ने बनाई थी उन, उनके इस्तीफे पर विचार
अठारह लोगों की,
हम्म
करने के लिए।
इनमें से ज्यादातर लोग उसमें थे,
हाँ।
हाँ,
ज्यादातर लोग उसी कमेटी में थे और वो उठ करके यहां आ गए। तो आप ठीक कह रहे हैं कि अगर ये वो जब वो नौबत आएगी ये तय करने की कि पार्टी किसकी, सिंबल किसका, तो आप देखिए यहां पर जो इस वक्त पार्टी का कार्यकारी अध्यक्ष है वो मौजूद है, चीफ विप मौजूद है, इतने तमाम सीनियर नेता मौजूद हैं, और अगर संख्या ये बता रहे हैं वाकई 35-40 विधायक हैं वो भी हैं। और अभी एमपी कितने हैं, दो एमपी तो साफ है, प्रफुल्ल पटेल और सुनील तटकरे, वो तो हैं ही इधर आ ही चुके हैं। इसके अलावा और कितने एमपी हैं इनके साथ, ये भी अभी देखने वाली बात होगी। सुप्रिया सुले क्या अगर आगे भविष्य में क्या होगा राम जाने, लेकिन अब तो उनका अपना लोकसभा चुनाव लड़ेंगी तो उसका क्या होगा ये भी अब देखने वाली बात होगी।
उसका क्या होगा, जो ये बात हो रही है ना कि लौट भी सकते हैं, सवाल यह है कि नेता जो भी है, विधायक सांसद, वो अपना चुनावी भविष्य देखता है, तो फ्यूचर उसका शरद पवार हैं या अजीत पवार हैं?
जी। हम्म।
अगर ncp की ही सिर्फ बात करें तो भाई अजीत पवार ज़्यादा लंबे समय तक रहेंगे, संगठन अजीत पवार चलाते हैं। शरद पवार ने अपने आप एक तरह से रिटायरमेंट की घोषणा लगभग कर ही दी है, वो कहने के लिए अध्यक्ष हैं, दो कार्यकारी अध्यक्ष बना दिए। सुप्रिया सुले पार्टी नहीं चला सकती, संगठन नहीं चला सकती। ये बात जो लोग ncp में हैं उनसे बेहतर और कौन जानता है। तो इसलिए जो विधायक सोचेंगे भी, शरद पवार से उनका लगाव होगा, शरद पवार के प्रति सम्मान होगा, वो चाहते होंगे कि शरद पवार के साथ रहें, लेकिन अपना अगर इलेक्टोरल अपना फ्यूचर देखना चाहेंगे तो उनको अजीत पवार, वहाँ सरकार है, सत्ता है, केंद्र में सत्ता है जिसके साथ गए हैं, तो पाने के लिए बहुत कुछ है। और, और ये तीन का जो गठबंधन बना है चुनाव की दृष्टि से भी बहुत मजबूत है, सामाजिक आधार की दृष्टि से भी। बीजेपी की जो कमजोरी थी मराठवाड़ा और जो है दक्षिण वेस्टर्न महाराष्ट्र की, वो वो भी दूर हो गई है। तो ये ये बड़ा फॉर्मिडेबल कॉम्बिनेशन है, आप देखें अगर चुनावी दृष्टि से।
ठीक है।
तो जो भी चुनाव लड़ने वाले जो लोग हैं, उन, उनके लिए विधायक खास तौर से बात हो रही है, अभी सांसद विधायक, उनके, उनको दिखेगा कि फ्यूचर इधर है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ठीक है, डूबना है तो डूबेंगे, इन्हीं के साथ डूबेंगे, ऐसे लोग शरद पवार के साथ रह जाएँगे।
तो वो जो कल जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में हाथ उठा करके सवाल का जवाब दिया कि कौन है वो चेहरा जो अब लीड करेगा ncp को, उन्होंने कहा शरद पवार। वो जो भावनात्मक अपील है भाई, कोई सोचेगा तो अब तो ncp का मतलब जो वो गुट है वहाँ तो केवल शरद पवार ही है ना।
भाई इस्तीफे के समय भावनात्मक अपील देख चुके हैं आप, इस्तीफे के समय भी भावनात्मक अपील सारी देख चुके हैं आप।
हुँ?
जो लोग वहाँ रो रहे थे, जो समर्थन कर रहे थे, इस्तीफा वापस लो कह रहे थे, वो वो सब आज अजीत पवार के साथ खड़े हैं।
वो कल हंस रहे थे। ठीक, तो चलिए ये अभी की परिस्थिति है और अब ये शपथ पत्र इसको भरकर लाने वाले कितने नेता, कितने विधायक होते हैं, जब ये बैठक होगी उसमें उस दिन पता चलेगा शरद पवार की अब असल ताकत जो है वो कितनी बची है। अब जो हम दूसरी बात कर रहे थे कि इसका असर क्या, आगे इसका असर क्या, प्रदीप जी ने इसका अभी एक इशारा दिया कि एक बड़ा फॉर्मिडेबल इलेक्टोरल कॉम्बिनेशन, एक बड़ा जबरदस्त सामाजिक गठबंधन जो है वो इन तीनों पार्टियों के साथ आने से बना है, शिवसेना, बीजेपी और ncp. लेकिन फिर भी विनोद जी, अभी जो बाई इलेक्शन हुआ था उस सीट पर, मैं नाम भूल रहा हूं, जहां जो कई दश, कई सालों से बीजेपी की थी जी, और वो बाई इलेक्शन शिवसेना जीती, और उसके बाद ये कहा, ये कहा गया कि, कि आप जो
कस कसया वो पुणे के पास। हाँ वो कस्बा कस्बा सीट थी।
कस्बा पेठ।
कस्बा पेठ से कि आप चाहे आप विधायक ले जाइए, चाहे आप एमपी ले जाइए, लेकिन वर्कर
कस्बा पेठ कस्बा पेठ।
जनता,
और जनता इसको तो आप नहीं ले जा सकते अपने साथ। और वो उस इस, इस वजह से आश्वस्त हैं कि सिंबल चला गया कोई बात नहीं, ठाकरे की लेगेसी, ठाकरे साहब की लेगेसी उद्धव ठाकरे के पास है। वही बात यहीं पर यहां के नेता कह रहे हैं कि शरद पवार की लेगेसी सुप्रिया सुले के पास है।
देखिए ऐसा है कि ये बात सही है भावनात्मक अपील होती है और लेगेसी आमतौर पर बेटे को ही मिलती है या बेटी को मिलती है। भतीजों के मामले में या रिश्तेदारों के मामले में लेगेसी उनके साथ ट्रांसफ़र नहीं होती। अभी तक का तो इतिहास यही है। एक खाली अगर उदाहरण के तौर पर चंद्रबाबू नायडू का है कि वो दामाद थे और उन्होंने रामा राव को जीते जी अपदस्थ कर दिया था और लक्ष्मी पार्वती कुछ नहीं कर पाई थी, पत्नी थी उनकी।
हम्म। नहीं, वो तो किसी चाचा ने आज तक दी नहीं है, ठाकरे साहब ने भी नहीं दी थी और शरद पवार ने भी नहीं दी,
हाँ। चाचा ने दी नहीं और देते ही नहीं मतलब चाचा देते ही नहीं कभी प्रकाश सिंह बादल ने नहीं दी, उन्होंने उन्होंने सुखबीर बादल को ही दिया,
प्रकाश सिंह बादल ने नहीं दिया,
सिर्फ मुलायम सिंह यादव ने दिया।
मुलायम सिंह यादव ने बेटे को दिया, नहीं तो भाई को कहाँ दिया,
हाँ बेटे को ही, अच्छा भतीजे को, हाँ हाँ।
भतीजों को।
भाई को कहाँ दिया, भाई भतीजे को। तो वो तो लेगेसी, अब जनता के बीच में लेगेसी किसके पास रहती है ये महत्वपूर्ण है, और इसका टेस्ट चुनाव से ही हो सकता है। सौरभ जी, आज भी शरद पवार का ये मानना है या उनके समर्थकों का मानना है कि जो जो शरद पवार के नाम पर जो लोग आदमी, जो व्यक्ति वोट देता है, जो परिवार वोट देता है, वो शरद पवार को ही देगा, अजित पवार को नहीं देगा।
और यही उद्धव ठाकरे के समर्थकों का कहना है कि जो बाला साहब ठाकरे का समर्थक है, जो बाला साहब तो वो बाला साहब ठाकरे के बेटे उद्धव ठाकरे हैं, वो उद्धव को देखेगा, ना कि एकनाथ शिंदे को। तो अब इसका टेस्ट तो चुनाव में होगा, उपचुनाव में कस्बा में आपने उदाहरण दिया ही है। बीएमसी का चुनाव लगातार टाले जाना, ये भी कहीं ना कहीं दिखाता है इस बात को कि एक अभी भी डर मौजूद है बीजेपी के अंदर और एकनाथ शिंदे की के गठबंधन के अंदर कि बीएमसी का चुनाव जो है अभी अभी टाला जा रहा है। तो अब मुझे लगता है बीजेपी इस बात का पुख्ता इंतजाम करना चाहती है कि वो इसीलिए उस, उनको लगता है कि जैसे जैसे चुनाव में समय बीतेगा और अगर चुनाव अपने तय समय पर अक्टूबर 2024 में जब होने तब होंगे, तब तक शायद ये गठजोड़ जो है अपने को इस्टेब्लिश कर ले और sharad pawar और उद्धव ठाकरे जो है उनकी ज़मीन जो है कमज़ोर पड़ जाए, ये बीजेपी के रणनीतिकारों को उम्मीद है। लेकिन अब उसके पहले लोकसभा चुनाव होगा, लोकसभा चुनाव तो मई में होगा, उस उन चुनावों के हिसाब से क्या स्थिति बनती है? sharad pawar अब दौर आज जो उन्होंने जिस तरह शंकर चौहान की फोटो को माल्यार्पण, मूर्ति को माल्यार्पण करने के साथ साथ जो उन्होंने कहा, जिससे का पोस्चर लिया, अब वो घूमेंगे महाराष्ट्र में, अब वो कोशिश करेंगे सुप्रिया सुले को अपनी लेगेसी पब्लिक के बीच में दें।
याद कीजिए ना वो एक तस्वीर 2019 की याद कीजिए जब इनके ऊपर एक केस सीबीआई ने दर्ज कर दिया था और इलेक्शन
ईडी ने नोटिस सम्मन भेजा था।
ईडी ने समन भेजा था।
समन भेजा था और उसके बाद बारिश में भीगते हुए इन्होंने स्पीच दी थी और उस और उसके बाद एनसी
नहीं, वो वो सतारा वो सतारा का चुनाव था, वो ईडी वाला अलग था, वो बम्बई में ईडी ने सम्मन दिया था तो sharad pawar ने कहा था मैं ईडी दफ्तर जाऊंगा, और उसके बाद फिर वो सम्मन वापस लेना पड़ा था क्योंकि महाराष्ट्र पुलिस ने, मुंबई पुलिस ने कहा।
उस जी। हाँ। 2019 के इलेक्शन में ये माना जा रहा था कि ncp ncp बहुत अच्छा अच्छा नहीं करेगी।
उन्नीस के इलेक्शन में सत, हाँ, सतारा का चुनाव था वो, और जहां से शिवाजी के वंशज जो ncp छोड़ करके बीजेपी में गए थे, भोसले साहब जो है, पूरा नाम मैं भूल रहा हूँ, वो लड़ रहे थे चुनाव बीजेपी के टिकट से।
जी।
मैं उस चुनाव में गया था वहाँ, मैंने मैं उनसे मिला भी था। उस बारिश में जो sharad pawar ने स्पीच दी थी और उस स्पीच के बाद वो करीब डेढ़ लाख वोट से वो हार गए, वो महाराज साहब जो है।
जी।
तो ये उनका इमोशनल असर पड़ा था। आज भी वो सतारा में ही गए हैं वहाँ पर। तो अब sharad pawar जाहिर है इमोशनल कार्ड खेलने की पूरी कोशिश करेंगे, वो महाराष्ट्र में दौरा करेंगे। बस एक दिक्कत है उनके साथ कि उम्र उनकी जो है वो अभी वो sharad pawar वाली उम्र नहीं है जो उन्नीस सौ अठहत्तर में थी या उन्नीस सौ पचासी में थी या उन्नीस सौ अट्ठानवे में थी। वो एक
नहीं, उस उस उसके उसके
और उनके आसपास जो नेता बचे हैं, क्या वो क्या वो इस काबिल हैं कि औरों को साथ लेकर चल पाए या
नहीं नहीं दे, दे,
उन्होंने कहा मैं नई लीडरशिप खड़ी
और लोग जोड़ पाए?
देखिए sharad pawar की जो इलेक्टोरल ताकत है उसका मीडिया में जिस तरह से प्रोजेक्शन होता है और जो ज़मीन पर है, बहुत अंतर है, ज़मीन आसमान का अंतर है।
करूंगा ncp में।
एक ही उदाहरण दे रहा हूँ, 98 में कांग्रेस से निकली ममता बनर्जी, 99 में sharad pawar, दोनों ने अपनी अपनी पार्टी बनाई। sharad pawar उस समय तक महाराष्ट्र के तीन चार बार मुख्यमंत्री रह चुके थे, केंद्रीय मंत्री रह चुके थे बड़े पद पर। ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल में कभी मंत्री भी नहीं बनी, मुख्यमंत्री छोड़िए, तीन टर्म की मुख्यमंत्री हैं और प्रचंड बहुमत से है। sharad pawar अपनी पार्टी को कभी नंबर एक भी नहीं बना पाए।
सौ का आंकड़ा भी नहीं छू पाए, बहुमत की तो बात ही दूर है। और लगातार उनका 2004 के बाद देखिए तो ग्राफ उनकी पार्टी का, चाहे वोट शेयर हो चाहे विधायकों की संख्या हो, लगातार गिरती जा रही है। तो जब कांग्रेस के साथ अलायंस में ये परफॉर्मेंस है तो शरद पवार की अकेले क्या ताकत है, इसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि अपने राज्य में जिसके वो चाणक्य समझे जाते हैं वहां अपनी पार्टी को इस्टेब्लिश नहीं कर पाए, तो फिर फिर उनकी ताकत क्या है।
जी। अब चाणक्य की बात अभी हम लोग कह ही रहे थे ना कि इतने चाणक्य देश में हो गए और इतने मास्टर स्ट्रोक खेले जा चुके हैं कि समझ में नहीं आ रहा कौन असली चाणक्य है। और देखिए Kahani Kursi Ki, कुर्सी की कहानी यह होती है कि मैं प्रोग्राम आपके सामने लेकर के आ रहा हूं, मेरी कुर्सी ले ली गई है क्योंकि हर्षवर्धन जी आ चुके हैं स्टूडियो में। हर्षवर्धन जी स्वागत है आपको। जो बात आप कह रहे हैं, कल से हर्षवर्धन जी कह रहे हैं इस बात को कि शरद पवार उनकी निगाह में सबसे ओवर रेटेड राजनेता हैं। अब उनको कोई चाणक्य कह, कहे, कुछ भी कहे, या वो कितने मास्टर स्ट्रोक खेलते हैं, तो आपका क्या मानना यह है कि अब महाराष्ट्र की राजनीति में, देश की राजनीति में शरद पवार युग कम से कम उसका अंत हो गया,
देखिए, शरद पवार युग तो कभी था नहीं इस देश में।
था ही नहीं।
एक वक्त था जब डॉन, दाऊद, धनबल, क्रिकेट और मायानगरी, इसका एक कॉकटेल चलता था और उस कॉकटेल के इस देश में कुछ बड़े-बड़े नेता थे। उनमें से एक नेता शरद पवार है। एक समय था जब इस देश में सहकारी आंदोलन और शुगर मिल के गठजोड़ ने किसानों को बर्बाद किया। उस दौर के नेता शरद पवार थे और उसमें जो उनकी ताकत थी, जिसको हम लोग कई बार कहते हैं कि अरे बड़ा पैसा चल रहा है, तो धनबल और बाहुबल की राजनीति तो जो भी महाराष्ट्र को देखता है वो बहुत अच्छे से जानता है। लेकिन अब राजनीति बदल गई और मैं उसको थोड़ा सा विस्तार देकर अगर कहूं तो जरा आप सोच कर देखिए कि जिस बंबई में बाला साहब ठाकरे ने शरद पवार जी को पांव नहीं रखने दिया, एक आध दो सीट जीत जाते थे बड़ी मुश्किल से, बीएमसी में वो ताकत नहीं बन पाए।
मुंबई में।
और कौन भला ये मानेगा कि शरद पवार जैसा नेता वो बीएमसी पर कब्जा नहीं करना चाहेगा। और शरद पवार ये अच्छे से जानते हैं, प्रदीप जी ने बहुत बड़ी बात कही है, मैं उसको और अंडरलाइन करता हूं। उन्होंने कहा अकेले होते तो क्या करते, कांग्रेस के साथ थे। ये शरद पवार जानते हैं और इसीलिए इस देश में एक बड़ा वर्ग तैयार हुआ जो कहता है कि शरद पवार बहुत बड़े चाणक्य हैं। तो मैं कहता हूं कि चाणक्य भैया रोज रोज ना बोलिए, लेकिन अगर आप तुलना कर रहे हैं तो पश्चिमी महाराष्ट्र के एक नेता को आप देश के उस शख्स से तुलना कर रहे हैं जिस शख्स ने राष्ट्रीय अध्यक्ष रहते हुए भारतीय जनता पार्टी को देश नहीं दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बना दिया। जिन टेरिटरीज में भारतीय जनता पार्टी को कहा जाता था अछूत है, अछूत है, उस टेरिटरी में पूर्ण बहुमत की सत्ता ला दिया और उसके बाद आप तुलना कर रहे हैं। तो एक समय का तालमेल, और मैं बार बार कहता हूं कि हम लोग पत्रकार हैं, हम लोग पॉलिटिकल ऑब्जर्वर हैं, हम नेता नहीं हैं। राजनीति कोई अमित शाह करेगा, कोई sharad pawar करेंगे, कोई और करेगा, लेकिन उस राजनीति में हम किसी के पक्ष में या विपक्ष में बोल रहे हैं तो उसका आधार क्या है?
हम्म
मेरा यह मानना है वो आधार लोकतंत्र से तय होता है, वो आधार जनता कैसे मूव कर रही है उससे तय होता है। और सबसे बड़ी बात, क्या मुद्दों पर कभी कुछ कर पाए क्या sharad pawar? तो मुझे तो दिखता नहीं, मुझे बिल्कुल नहीं दिखता।
ठीक है।
और आज आप प्रफुल्ल पटेल और अजित पवार को देखिए तो वही साफ साफ बोल रहे हो।
अब कुछ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या पार्टी गई?
देखिए अब आ, मतलब इसको फिर से मैं कह रहा हूं कि नेता हैं, साहसी व्यक्ति हैं sharad pawar, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है, लेकिन उनके साहस का समय चला गया है, मैं यही कहूंगा। और बाकी तो आप घटनाक्रम देख रहे हो, उनके साहस का समय जा चुका है। अब उसको स्वीकार कर लें तो अच्छा है, नहीं स्वीकार करेंगे तो फिर राजनीति है वो उनको खुद स्वीकार कराएगी। आखिर वो भी तो वसंत दादा पाटिल को 1978 में इसी तरह से पलट कर गए थे।
देवेंद्र, आपकी आपकी क्या राय है, क्या राजनीति चुक चुकी अब sharad pawar की?
नहीं, बिल, बिल्कुल नहीं। और आज का जो तेवर दिखा उससे तो बिल्कुल भी ऐसा अंदाज़ा नहीं लग रहा है कि sharad pawar ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखा था, मुझे ऐसा लगा था कि शायद ये होने देना चाहते हैं आज, लेकिन उन्होंने अपना तेवर दिखाया है। यही तेवर अगर कंटिन्यू रहा और पाँच तारीख की बैठक में जिन विधायकों के या जिन नेताओं को बुलाया गया है वो संख्या अगर बड़ी रही तो समझा जा सकता है कि sharad pawar फिर से उसी रूप में आगे बढ़ेंगे जो कि उनकी मौजूदा स्थिति रही थी इस तोड़फोड़ से पहले।
चलिए, अब समय कम रह गया क्योंकि जल्दी से आप महाराष्ट्र में जो कुछ बीजेपी अपना अपने घर को और मजबूत करना चाहती थी या किलेबंदी कर लेना चाहती थी, वाटर प्रूफिंग कर लेना चाहती थी, वो हो चुका है। और क्या आ, पक्की तरीके से हो गया है कि कहीं पानी नहीं चुएगा अब? देवेंद्र।
<laughs> नहीं, ऐसा नहीं है। जैसा कि मैंने पहले आपको कहा कि अभी उनकी सबसे बड़ी चिंता, और और अब एक चीज़ आप देखें कि कल ये सब कुछ हो गया, आज अभी तक, अभी थोड़ी देर पहले तक क्या बीजेपी के टॉप लीडरशिप से आपने कोई बधाई संदेश देखा? नहीं देखा। सीधा सा उसका मतलब है कि वो अभी भी वेट एंड वॉच की सिचुएशन में हैं।
ठीक
और अजीत पवार ने जो दावा किया था जिन विधायकों का, अजीत पवार ने बीजेपी के लीडरशिप को ये बताया था कि 40 के आसपास उनके पास रहेंगे, वो नंबर्स इंटैक्ट रहना, वो नंबर्स रहना, वो निश्चित तौर पे सबसे बड़ी चिंता बीजेपी नेताओं की भी होगी, क्योंकि उन नंबर्स का रहने का मतलब है कि उतने पॉकेट में आपके पास उतने लोग अपने हैं जहां पर बीजेपी कमजोर है।
ठीक है, तो साढ़े तीन बजे देवेंद्र अजीत पवार जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
बस
Devendra फडणवीस के घर पर वो मौजूद थे, वहां बैठक चल रही थी, वो मीटिंग खत्म हो गई है। साढ़े तीन बजे अजीत पवार प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो आप ये कह रहे हैं कि अभी बीजेपी ने भी केवल दस्तखत ही देखे हैं उन पैंतीस चालीस के, कंफर्म होना बाकी है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो नंबर से बिल्कुल वो कंफर्म होना बाकी है और वो बने रहें ये ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि पाँच जुलाई की बैठक जैसे sharad pawar ने रख दी और जिस तरीके से रख दी है उस दिन कोई और तस्वीर उभर कर सामने ना आ जाए। ऐसा ना हो, कम से कम बीजेपी का टॉप लीडरशिप है वो निश्चित तौर पे इस बात को लेकर फिलहाल अभी इंतजार करता नजर आ रहा है।
दो दिन पांच तारीख में बचे हैं प्रदीप जी, क्या कोई कुछ कमाल कर सकते हैं sharad pawar?
नहीं नहीं, मुझे, मुझे बिल्कुल नहीं लगता। वो इसलिए कि sharad pawar पहले दिन से जानते थे क्या होने जा रहा है। उनको मालूम था कि अजीत पवार जा रहे हैं वो अपने लोगों से कह भी चुके थे कि हमारी पार्टी के कई लोग हैं जो बीजेपी के साथ जाना चाहते हैं, तो उनको मालूम था अजीत पवार को अब रोकना मुश्किल है, इसीलिए उन्होंने परकतरे अजीत पवार के।
हम्म।
वो जो वो जो सारा इस्तीफे का ड्रामा था वो अजीत पवार का कद घटाने के लिए और अजीत पवार के लिए सिग्नल था कि अब तुम्हारे लिए यहाँ कोई भविष्य है नहीं। तो एक तरह से उनके जानते हुए हुआ और sharad pawar रोक नहीं पाए, अशक्त नजर आए।
जी। अच्छा, sharad pawar की छोड़ी, अभी साढ़े तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है अजीत पवार को, लगभग डेढ़ दो घंटे के बाद। वो तो रहेंगे ना इंटैक्ट? अभी वो कहने नहीं मैं अपने चाचा को छोड़कर नहीं आके, मुझे बड़ी याद आ रही है, मैं वापस
नहीं, मुझे
नहीं, उसकी दूर दूर
जाना चाहता हूँ, मैंने मुझसे
नहीं, नहीं, बिल,
तक कोई
गलती हो गई, मैंने
बिल, बिल,
संभावना नहीं है।
धोखा दे दिया।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं सर, अब उसकी तो दूर दूर तक कोई भी संभावना नहीं है और वो निश्चित तौर पे बहुत कंफर्ट।
जो आदमी शपथ, शपथ ले, शपथ ही ली है ना, शपथ लेके एक बार जा चुके हैं।
अब भाई वो, वो चाचा की मर्जी से आए थे, उन्हीं की मर्जी से वापस हो गए,
सौरभ, तीन महीने पहले उन्होंने कहा है, तो उस हिसाब से देखिए,
हम्म,
इस बार अपनी मर्जी से आए हैं।
नहीं नहीं, उस, उस समय सरकार बन रही थी, उधर बन सकती थी, इस समय वो सरकार में है, ये फर्क है ना उस समय और सबके।
ठीक, कम से कम इतनी तो, इतनी तो, इतनी तो गारंटी है, इतना तो भरोसा है।
और ये तीन महीने पहले से इस मंशा के साथ वो चल रहे हैं, तीन महीने पहले उनकी अमित शाह से बात हो चुकी थी।
हाँ।
चलिए ठीक है। एक।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।